हेलो एवरीवन, हम चैप्टर सिक्स कर रहे थे बिजनेस स्टडीज़ का, social responsibility of business and business ethics, जिसमें हम सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ बिजनेस के बारे में तो पढ़ चुके थे। उसका एक टॉपिक रहता है एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन, वो हम आज पढ़ेंगे और उसके साथ आज हम पढ़ेंगे बिजनेस एथिक्स। सबसे पहले है business and environment protection. Business का और एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करने का दोनों का आपस में रिलेशन क्या है, कैसे बिजनेस रिस्पॉन्सिबल है एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करने में, हम ये सब पॉइंट्स को यहाँ पर डिस्कस करेंगे। सबसे पहले एनवायरमेंटल पोल्यूशन होता क्या है। It means injection of harmful substances into the environment. Environment क्या होता है, हमारे आसपास जो सराउंडिंग्स हैं उसको हम एनवायरनमेंट कहते हैं, और जब इसके अंदर कुछ हार्मफुल सब्सटेंस आ जाते हैं जो किसी के लिए, किसी को हार्म पहुंचा सकते हैं, किसी के लिए डेंजरस हो सकते हैं, तो उसको हम बोलते हैं pollution. The greatest problem is that industries and businessman are creating pollution. जो भी इंडस्ट्रीज़ हैं या फिर बिजनेसमैन हैं वो एक बहुत बड़ा रोल प्ले कर रहे हैं पोल्यूशन को क्रिएट करने में, which is the result of industrial production. So protection of environment is must. क्योंकि वो एक बहुत बड़ा रोल प्ले कर रहे हैं पोल्यूशन करने में, तो अगर हम एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करना चाहते हैं तो भी उसके अंदर बिजनेस को सपोर्ट करना पड़ेगा, उनकी पार्टिसिपेशन मस्ट है। नेक्स्ट है टाइप्स ऑफ बिजनेस पोल्यूशन। जो बिजनेस है वो किस किस टाइप के पोल्यूशन में कंट्रीब्यूट करते हैं। नंबर वन है एयर पोल्यूशन। एयर पोल्यूशन क्या होता है, जब हवा के अंदर कुछ ऐसे सब्सटेंसेस आ जाते हैं जो एक ह्यूमन बीइंग के लिए या फिर अदर क्रिएचर्स के लिए हार्मफुल हो सकते हैं। जैसे जो अब हम देखते हैं व्हीकल से धुआं निकलता है, या फिर जो भी थर्मल पावर प्लांट्स हैं, बहुत सारी इंडस्ट्रीज़ ऐसी हैं जहाँ पर अगर वो प्रोडक्शन करते हैं तो उस टाइम पर कुछ गैसेस निकलती हैं या फिर धुआं निकलता है। वो क्या है, जो भी अर्थ के ऊपर क्रिएचर्स हैं उन सब के लिए हार्मफुल है। तो बिजनेस नंबर वन क्या करता है, एयर पॉल्यूशन में कंट्रीब्यूट करता है। नेक्स्ट है वाटर पॉल्यूशन। बिजनेस की जितनी भी जो भी वेस्ट मटेरियल्स होते हैं, अगर वो क्या कर देते हैं, पानी में उसको फेंक देते हैं, तो उससे वहाँ का वाटर क्या हो जाएगा, पॉल्यूट हो जाएगा। अब वो वाटर कोई भी अगर पीता है, पानी कोई भी उसको पीता है, यूज़ करता है, तो वो उसको हार्म पहुँचाएगा। तो ये सेकंड है वाटर पॉल्यूशन। नेक्स्ट आता है नॉइज़ पॉल्यूशन। नॉइज़ पॉल्यूशन में जैसे बहुत सारी इंडस्ट्रीज़ ऐसी हैं जहाँ पर जो मशीन्स चलती हैं उसकी आवाज़ बहुत ज़्यादा होती है, तो उसकी आवाज़ ज़्यादा होने से हमें बहुत सारे तरह की डिजीज़ हो सकती हैं, सुनने में सुनना कम हो सकता है। तो इस तरह की चाहे व्हीकल्स के हॉर्न हैं या फिर जो अगर हम बिज़नेस की बात करते हैं तो मशीन्स हैं जिसकी बहुत तेज़ आवाज़ होती है, तो उसकी वजह से क्या होता है, नॉइज़ पॉल्यूशन होता है। नेक्स्ट है लैंड पॉल्यूशन। अगर हम जो बिज़नेस वेस्ट है वो अगर हम उसको लैंड में डाल देते हैं, सॉइल में मिक्स कर देते हैं, तो सॉइल की जो फिटनेस होती है एग्रीकल्चर या प्रोडक्शन के लिए वो कम हो जाती है, जिससे लैंड जो है उस पर हम कुछ उगा नहीं सकते तो उससे क्या हो जाएगा, लैंड पॉल्यूशन हो जाता है। नेक्स्ट है need for pollution control. Pollution को कंट्रोल करने की हमें ज़रूरत क्या है? नंबर वन है रिडक्शन ऑफ हेल्थ हैजर्ड्स। अगर पोल्यूशन कंट्रोल में आ जाएगा तो बहुत सारी बीमारियाँ ऐसी हैं जो सिर्फ पोल्यूशन की वजह से फैल रही हैं। अगर पोल्यूशन को हम कंट्रोल में कर लेते हैं तो बहुत सारी बीमारियों के ऊपर भी हम कंट्रोल कर पाएंगे। नेक्स्ट है रिड्यूस्ड रिस्क ऑफ लायबिलिटी। हम बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं, फैक्ट्रीज़ वगैरह के अंदर जैसे हम बात कर रहे हैं, एयर वहाँ पर गैसेस निकलती हैं जिससे एयर पॉल्यूशन होता है, नॉइज़ पॉल्यूशन होता है। तो जो वहाँ पर फैक्ट्री में वर्कर्स हैं, जो लेबर है वो काम कर रही है, उनको अगर कुछ भी दिक्कत आती है तो कंपनसेशन किसको पे करनी पड़ेगी? ऑब्वियस सी बात है ऑनर ही पे करेगा, क्योंकि वो उसकी फैक्ट्री में काम कर रहे थे। मतलब उनकी हेल्थ को अगर कुछ भी इफेक्ट आता है तो उसको ऑनर को उसके लिए कंपनसेशन पे करनी पड़ती है। तो वो उसकी एक क्या है, लाइबिलिटी है कि उसको इन फ्यूचर क्या करना पड़ेगा, कंपनसेशन पे करनी पड़ेगी। अगर हम पॉल्यूशन को ही कंट्रोल कर लेते हैं, एयर पॉल्यूशन कंट्रोल में आ जाता है, नॉइज़ पॉल्यूशन कंट्रोल में आ जाता है, तो उससे क्या होगा, ना तो किसी के साथ जो भी हमारे वर्कर्स हैं उनके साथ कुछ मिस हैपनिंग नहीं होगी, और मिस हैपनिंग नहीं होगी तो हमें उनको कुछ कंपनसेशन भी पे नहीं करनी पड़ेगी, हमारी कोई लाइबिलिटी रहेगी नहीं। नेक्स्ट है कॉस्ट सेविंग्स। जो भी ये फैक्ट्रीज़ वगैरह होती हैं, हमें पता है यहाँ का जो एनवायरनमेंट होता है, जो एटमॉस्फेयर होता है वो अच्छा नहीं होता, मतलब वहाँ पर बहुत सारी दिक्कत आती है उनको काम करने में। तो अगर हम कॉस्ट सेविंग की बात कर रहे हैं कि अगर पोल्यूशन नहीं होगा तो ऑब्वियस सी बात है वो अपना काम जल्दी से कर पाएंगे। जो भी वर्कर्स वहाँ पर काम कर रहे हैं कम टाइम में अच्छी तरह से काम कर पाएंगे। तो जो कंपनी है, जो बिजनेस है, उसकी कॉस्ट में भी सेव सेविंग्स होंगी और उसकी कॉस्ट भी कम हो जाएगी। नेक्स्ट है इम्प्रूव्ड पब्लिक इमेज। अगर कोई भी बिजनेस पॉल्यूशन कंट्रोल के लिए कंट्रीब्यूट करता है, अपने आप उनके लिए पॉल्यूशन को कंट्रोल करने के लिए स्टेप्स लेता है, तो उसकी पब्लिक में भी इमेज इम्प्रूव हो जाती है। लास्ट है अदर सोशल बेनिफिट्स। इसके अलावा भी बहुत सारे बेनिफिट्स हमें मिलते हैं, जैसे कम आ, हमने पढ़े हैं कि उससे हमारी हेल्थ सही हो हो जाएगी, बहुत सारी बीमारियां हैं जो एटमॉस्फेयर में से ख़त्म हो जाएंगी। तो पॉल्यूशन कंट्रोल होने से हमें बहुत तरह के बेनिफिट्स मिलते हैं। नेक्स्ट है role of business in environmental protection. अब बिजनेस का क्या रोल है एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करने में? नंबर वन है developing work culture for environmental protection. हर एक बिजनेस को अपना वर्क कल्चर, जहाँ पर वो काम करते हैं वहाँ का कल्चर ही ऐसा कर देना चाहिए कि वो ऐसा कुछ करें ही ना, करें ही ना जिससे एनवायरनमेंट पे कुछ कुछ पोल्यूटेंट्स आए या फिर एनवायरनमेंट ख़राब हो। हमारा एनवायरनमेंट, हमारा कल्चर ही ऐसा होना चाहिए, वर्क कल्चर, कि जहाँ पर हम सारे स्टेप्स ही एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करने के लिए लेते हैं।
नेक्स्ट है sharing commitment to environmental protection. जो भी हमारी ऑर्गेनाइजेशन की टॉप मैनेजमेंट है या अदर एम्प्लॉयज़ हैं, वो सारे कमिटमेंट करें कि हम ऐसा कोई भी स्टेप नहीं करेंगे या कोई भी ऐसी एक्टिविटी नहीं करेंगे जिससे एनवायरनमेंट को हार्म पहुँचे। नेक्स्ट है using better quality material and technique. हम आ, हर एक बिज़नेस को ये भी स्टेप लेना चाहिए कि वो अच्छी क्वालिटी के गुड्स यूज़ करेंगे ताकि जिससे वेस्टेज ही ना हो, ना वेस्टेज होगी ना ही आपको उसको वाटर के वाटर के अंदर या फिर अदर जो अदर टाइप्स के पोल्यूशन है हमको करने पड़ेंगे। नेक्स्ट है complying with the government laws. Government जो भी लॉज बनाती है बिजनेस के लिए, एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करने के लिए, हर एक बिजनेस को वो सब फॉलो करने चाहिए। नेक्स्ट है participation in environmental protection related to government programme. अब जो भी प्रोग्राम चलाती है गवर्नमेंट अपनी तरफ से एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करने के लिए, हर एक बिजनेस को उसके अंदर बढ़ चढ़ के पार्टिसिपेट करना चाहिए ताकि उनके जो एम्प्लॉयज़ हैं उन सब में एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करने की फीलिंग आए, वो आगे से जो भी काम करें एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करने के लिए करें ताकि उसके उनके एम्प्लॉयज़ में भी अवेयरनेस आए एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करने की। नेक्स्ट है असेसिंग पॉल्यूशन कंट्रोल प्रोग्राम्स। अब गवर्नमेंट अगर कोई भी पॉल्यूशन कंट्रोल प्रोग्राम्स या फिर कोई भी अदर ऑर्गेनाइजेशन है, हमारा कॉम्पिटिटर है, कोई और बिजनेस है, कोई भी जो पॉल्यूशन कंट्रोल प्रोग्राम्स चलाते हैं, उसको असेस करना कि इससे जो वहाँ के एम्प्लॉयज़ थे या जो वहाँ के लोग हैं उन पर क्या इफ़ेक्ट आया, अगर उसके रिजल्ट्स अच्छे हैं तो वो सारे जो प्रोग्राम्स दूसरे लोगों ने चलाए हैं वो हमको अपने बिजनेस के अंदर भी लेकर आने चाहिए। लास्ट है अरेंजिंग पॉल्यूशन कंट्रोल वर्कशॉप्स। अपनी ही ऑर्गेनाइजेशन के अंदर या फिर अदर पीपल्स अदर पीपल के लिए भी हम क्या कर सकते हैं, पॉल्यूशन कंट्रोल की वर्कशॉप अरेंज कर सकते हैं जहाँ पर हम लोगों को बताएंगे कि किस तरह से वो पॉल्यूशन को कंट्रोल कर सकते हैं और एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करने में कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है business ethics. Business ethics is all about what is wrong and what is right. ठीक है, आप कुछ भी करते हो, हम डेली लाइफ में भी हम एक क्या है सोसाइटी के अंदर चीज़ें कही जाती हैं कि क्या सही है और क्या गलत है। हर एक चीज़ के पैरामीटर हैं, किसी भी चीज़ को आप नापते किससे हो कि क्या सही है क्या गलत है। जैसे झूठ बोलना सबको पता है कि झूठ बोलना गलत बात है, अब कोई करता है गलत पता होने के बाद भी वो अलग चीज़ है, लेकिन हम यहाँ पर बात कर रहे हैं कि जो सोसाइटी में उस क्या सही माना जाता है और क्या गलत माना जाता है। तो वो तो क्या है, हमारी डेली लाइफ, हमारी जनरल लाइफ के रूल्स हैं कि क्या सही है और क्या गलत है। हम यहाँ पर बात कर रहे हैं बिजनेस Ethics की। जब आप कोई बिजनेस चला रहे हो या आप एक बिजनेस का पार्ट हो तो उस टाइम पर आपके लिए क्या सही है और क्या गलत है, उस उन दोनों के बीच में जब आप देखते हो, चुनाव करते हो, चूज़ करते हो कि क्या सही है और क्या गलत है, वही होते हैं आपके business ethics. It refers to socially determined moral principles which govern the activities of a business. Socially determined, society ने जो बना रखे हैं मोरल प्रिंसिपल्स, जिसको हम कुछ प्रिंसिपल्स कहते हैं कि क्या सही होगा और क्या गलत होगा, which govern the activities of a business, कि आप कोई एक्टिविटी करते हो तो आपको वो बताएंगे कि ये आपने सही एक्टिविटी की है या गलत एक्टिविटी की है। तो बिजनेस Ethics और कुछ भी नहीं है, आप कोई भी एक्टिविटी कर रहे हो तो वो सोसाइटी के अकॉर्डिंग सही है या गलत है, उन दोनों के बीच में चूज़ करना है। नेक्स्ट है definition of business ethics. Business ethics is an art and science of maintaining a proper harmonious relationship with society. अब बिजनेस Ethics क्या है? एक आर्ट है, एक साइंस है, जिसके अंदर हर एक बिजनेस क्या करता है, एक रिलेशनशिप बनाने की कोशिश करता है सोसाइटी में और बिजनेस में। हारमोनियस रिलेशनशिप का यहाँ पर मतलब है एक बैलेंस्ड रिलेशनशिप, कि सोसाइटी की नज़रों में भी हम सही रहें और हम अपना काम भी अच्छे से करते रहें। अगर हम सोसाइटी की नज़रों में सही नहीं होंगे तो उस टाइम पर क्या होगा कि सोसाइटी आपके साथ मिलना नहीं चाहेगी, आपके साथ जुड़ना नहीं चाहेगी, तो काम ख़राब हो जाएगा। क्योंकि हम बिजनेस हैं, हमारे लिए तो कस्टमर, हमारे लिए कॉम्पिटिटर, सप्लायर, ये सब सारी की सारी जो पार्टीज़ हैं वो हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट हैं। तो हमारा उनके साथ एक अच्छा रिलेशनशिप होना चाहिए ताकि कोई भी न्यू पार्टी आती है तो वो हमारे साथ जुड़ना चाहे, हमारे साथ काम करना चाहे। Its various groups and institution as well as recognizing the moral responsibility for rightness and wrongness of a business. अब इसके अंदर आप क्या करते हैं, एक रिलेशनशिप बनाते हैं सोसाइटी का, वेरियस अदर ग्रुप्स भी हो सकते हैं, ग्रुप्स के अंदर कस्टमर आ सकता है, पब्लिक आ सकती है, कोई भी हो सकता है, एंड इंस्टीट्यूशंस, कोई अदर इंस्टीट्यूशंस हो सकते हैं जिसका हमारे साथ रिलेशनशिप अच्छे होने चाहिए, as well as recognising the moral responsibility for the rightness and wrongness of a business. और अपनी ऑर्गेनाइजेशन के लिए भी ये देखना कि क्या हमारे लिए सही है और क्या गलत है, इन दोनों के बीच में चूज़ करके जब आप कोई एक्टिविटी करते हो तो वो आपकी क्या होती है, बिजनेस Ethics. अब एग्जाम्पल्स क्या हैं? अब ओनर्स ने क्या कर रखा है, आपके बिजनेस में पैसा लगा रखा है। अगर हम उनको प्रॉपर टाइम टू टाइम, अ, उसका इंटरेस्ट देते रहें, मतलब डिविडेंड देते रहें, जो प्रॉफिट का शेयर है उनको टाइम टू टाइम देते रहें, तो मतलब हम क्या कर रहे हैं, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरी कर रहे हैं। हमार-, हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी थी शेयर होल्डर्स को टाइम टू टाइम डिविडेंड देना। अब हमारा, अब हम ये सारों के लिए सही है कि हम उनको time to time dividend provide कर रहे हैं। अब इस टाइम पर गलत क्या होगा कि हमारे पास प्रॉफिट्स हैं फिर भी हम शेयर होल्डर्स को ना देकर उसको क्या कर रहे हैं, अपने पास रख रहे हैं। तो पैसा तो शेयर होल्डर्स ने लगाया और अगर हम उनको प्रॉफिट का शेयर ना देकर वो पैसा अपने पास रखेंगे तो ये तो क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा शेयर होल्डर्स के साथ। तो ये क्या है, दोनों के बीच में हम चूज़ कर रहे हैं कि टाइम टू टाइम डिविडेंड देना, क्योंकि शेयर होल्डर्स ने पैसा लगा रखा है, ये एक्टिविटी सही है, और शेयर होल्डर्स ने पैसा लगा रखा है फिर भी हम उन्हें प्रॉफिट नहीं देंगे तो ये क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा।
Making goods of good quality available on reasonable price. अब आपने कोई आठ रुपये के गुड आठ रुपये का गुड बनाया और उसको दस रुपये का सेल कर दिया, दो रुपये आपने उसके अंदर अपना प्रॉफिट मार्जिन रखा, तो ये तो क्या है, सही चीज़ है कि जो सेलर है उसने भी अपना कुछ प्रॉफिट कमाना है, उसने अपना एक मार्जिन रखा और प्रोडक्ट को रीजनेबल प्राइस के अंदर सेल कर दिया। अब अगर आपने एक आठ रुपये का प्रोडक्ट बनाया और आप उसको फिफ्टी रुपीज़ का सेल कर रहे हो तो फोर्टी टू रुपीज़ का मार्जिन रखना तो सही नहीं है, क्योंकि वो रीजनेबल प्राइस में नहीं रहेगा। आठ रुपये का प्रोडक्ट अगर आप पचास रुपये का सेल करोगे तो वो क्या हो जाएगी, गलत एक्टिविटी हो जाएगी, पॉइंट ऑफ बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से भी, सोसाइटी के पॉइंट ऑफ व्यू से भी। नेक्स्ट है making timely payment to suppliers, जो आपको रॉ मटेरियल सप्लाई करते हैं उनको टाइम टू टाइम पेमेंट कर देना। और नेक्स्ट है having healthy competition with competitor. अब कॉम्पिटिटर के साथ हेल्दी कंपटीशन होना अच्छी बात है, लेकिन अगर हम उनको मैनिपुलेट करके, उनके साथ कुछ एक्सप्लॉइट करके, उनको गलत करके अगर हम उनसे आगे निकलने की कोशिश करते हैं तो वो हेल्दी कंपटीशन नहीं रहेगा, ये क्या हो जाएगा, एक गलत एक्टिविटी हो जाएगी। तो ये कुछ एग्जाम्पल्स थे बिजनेस एथिक्स के। लास्ट है एलिमेंट्स ऑफ बिजनेस एथिक्स। अब बिजनेस एथिक्स में क्या क्या आता है, क्या क्या एलिमेंट्स हैं। नंबर वन है टॉप मैनेजमेंट कमिटमेंट। जैसे कहते हैं कि अगर टीचर करेगा तो बच्चे उसको देखकर करेंगे, वैसे ही हम ऑर्गेनाइजेशन के अंदर करते हैं कि अगर टॉप मैनेजमेंट किसी चीज़ को फॉलो करती है तो उनके एम्प्लॉयज़ भी उनको देखकर वो चीज़ को फॉलो करना स्टार्ट कर देंगे। अब अगर जो ऑर्गेनाइजेशन है, टॉप मैनेजमेंट के मेंबर्स हैं, सीईओ है या बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स है, वो गलत एक्टिविटीज़ करी जा रहे हैं और हम एम्प्लॉयज़ से ये एक्सपेक्ट करते हैं कि वो सारी सही एक्टिविटीज़ करेंगे, बिजनेस एथिक्स को फॉलो करेंगे, तो ये पॉसिबल नहीं होगा। सबसे पहले कमिटमेंट टॉप मैनेजमेंट की ज़रूरी है। जब टॉप मैनेजमेंट बिजनेस एथिक्स को फॉलो करेगी तो उनके एम्प्लॉयज़ भी अपने आप ही बिजनेस एथिक्स को फॉलो करने लग जाएंगे। नेक्स्ट है पब्लिकेशन ऑफ कोड। कोड का मतलब होता है रूल्स एंड रेगुलेशंस। तो ये कहते हैं कि बिजनेस एथिक्स के जो भी आपके कोड हैं, मतलब रूल्स हैं, वो आप राइटिंग में पब्लिश कर सकते हैं। जब आप उसको राइटिंग में दे देंगे तो आपके एम्प्लॉयज़ को भी पता होगा कि क्या आपको एक सिचुएशन के अंदर क्या आपको करना चाहिए और क्या आपको नहीं करना चाहिए। तो जब आपके पास राइटिंग में हर एक चीज़ आपने अपने एम्प्लॉयज़ को प्रोवाइड कर रखी है तो उस टाइम पर बिजनेस एथिक्स को फॉलो करना ईजी हो जाएगा। नेक्स्ट है एस्टेब्लिशमेंट ऑफ कंप्लायंस मैकेनिज्म, कि जो भी अब हम क्या कर रहे हैं, कंप्लायंस मैकेनिज्म, जो बिजनेस एथिक्स हैं उसको हम सही से कंप्लाई मतलब मान रहे हैं या नहीं मान रहे हैं, उसके लिए एक हमने क्या कर लिया, मैकेनिज्म तैयार कर लिया जिसमें हम चेक करते रहेंगे कि जो भी हमारे एम्प्लॉयज़ हैं वो बिजनेस एथिक्स को फॉलो कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं।
नेक्स्ट है involving employees at all levels. जब भी आप बिजनेस एथिक्स को क्या करते हो, इशू करते हो या फिर जब भी आप उसको डिस्कस करते हो तो आपको एम्प्लॉयज़ को भी अपने साथ क्या करना चाहिए, इन्वॉल्व करना चाहिए, उनके साथ डिस्कस करते रहना चाहिए कि क्या एक ऑर्गेनाइजेशन में सही एक्टिविटी है और एक क्या गलत एक्टिविटी है। तो जब आप एम्प्लॉयज़ को इन्वॉल्व करते हो तो वो भी धीरे धीरे बिजनेस एथिक्स को फॉलो करना स्टार्ट कर देंगे। और लास्ट है मेजरिंग रिजल्ट्स। जब आप बिजनेस एथिक्स को फॉलो कर रहे हो तो लास्ट में आपने रिजल्ट्स भी ज़रूर मेज़र करने हैं कि क्या बिजनेस एथिक्स के जो है वो सारे एम्प्लॉयज़ फॉलो कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, और जो लोग फॉलो कर रहे हैं उनके रिजल्ट्स कैसे आ रहे हैं, मतलब उनको कैसा फील हो रहा है या कैसा लग रहा है, उन सबको भी मेज़र करना बहुत ज़रूरी है। तो ये है एलिमेंट्स बिजनेस एथिक्स के। तो ये था लास्ट लेक्चर में हमने सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी किया और आज environment protection and business ethics किया। Thank you.